बात आपके राशियों की करेंगे, आपके सवाल का जवाब भी देंगे, लेकिन उसके पहले जान लेते हैं कल दिन की शुरुवात कैसे करेंगे, क्या होगा कल का महा उपाए कल प्राता काल सूर्य भगवान को जल चढ़ाईएगा, जल में जरा से काले तिल मिला करके सूर्य भगवान को जल अर्पित कीजिएगा पूरे दिन के कारियों में आपको आसानी से सफलता मिलती रहेगी, पूरा दिन आपका सुन्दर बीटता रहेगा चलिए अब जान लेते हैं कि कल के लिए अलग-अलग राशियों की स्थिती कैसी रहने वाली है सबसे पहले मेश राशी मेश राशी मेश राशी वालों की दोड़ भाग कल बढ़ी रहेगी नौकरी में थोड़ी सी दिक्कतें भी दिख रही है इसलिए कल आप हनुमान जी की पूजा कर लीजेगा हनुमान चालिसा पढ़ लीजेगा तो दिन आपका बेहतर होगा शुबरंग आपका नीला होगा और भाग साथ निभाएगा 60 प्रतिशत व्रिश राशी वालों को नौकरी में और व्यावसाय में बड़ा मौका मिल सकता है आपकी पारिवारिक चुनताएं कल दूर होंगी और अगर कहीं पर धन रुका या फसा हुआ है तो वो आपको प्राप्त होगा शुबरंग जिसका इस्तमाल करेंगे वो होगा आसमानी और भाग साथ निभाएगा 75 प्रतिशत मितुन राशी वालों का स्वास्ट बेहतर होता जाएगा नौकरी में सुधार होने की संभावना बन रही है घर में प्रसन्नता का माहौल भी बना रहेगा शुबरंग जिसका इस्तमाल करेंगे वो होगा सुनहरा और भाग आपका साथ निभाएगा 80 प्रतिशत कर्क राशी वालों के सेहत में सुधार होगा रुके हुए तमाम काम आपके पूरे होंगे इस्थान परिवर्तन इस समय आपका हो सकता है शुबरंग जिसका इस्तमाल करेंगे वो होगा लाल और भाग साथ निभाएगा 75 प्रतिशत सिंग राशी वालों के जीवन में पारिवारिक समस्याएं आ सकती है चोड़ चपेट के शिकार हो सकते हैं चोड़ चपेट लग सकती है गुड़ खाकर अगर घर से निकलें तो दिन आपका बेहतर होगा शुबरंग आपका क्रीम और भाग साथ ने भाएगा 55 प्रतिशत कन्या राशी वालों को कल अपने संतान के स्वास्ते का ध्यान रखना है करियर में आपके सुधार होता दिख रहा है और धन लाब के योग भी इस समय बने हुए है शुबरंग जिसका इस्तमाल करेंगे वो होगा धानी और भाग साथ ने भाएगा 70 प्रतिशत तुला राशी वाले कल बहुत सारी जिम्मेदारियों को निभाएगे ऐसा लगता है और दोड भाग भी आपकी काफी बढ़ी रहेगी लेकिन इसका फाइदा भी आपको होगा धन का लाब होता हुआ दिख रहा है शुबरंग सफेद और भाग्य होगा 70 प्रतिशत ब्रिश्चिक राशी वालों के परिवार में शान्ती आएगी वाद विवादों से आपको छुटकारा मिलेगा धन लाब के सुन्दर योग बने हुए हैं शुबरंग जिसका इस्तमाल करेंगे वो होगा गुलाबी और भाग साथ निभाएगा 75 प्रतिशत धनू राशी के लोगों को वाद विवाद से बचाव करना हैं निर्डेयों में सावधानी बनाए रखें तो बहुत अच्छा होगा हनुमान जी की उपासना कीजिएगा ताकि कोई दिक्कत परिशान ना करें शुबरंग हरा और भाग्य होगा 60 प्रतिशत मकर राशी वाले आराम के मूड में दिखाई दे रहे हैं लेकिन लापरवाहिया मत कीजिएगा वरना आप फस जाएंगे धन का मामला आपका बेहतर है धन की प्राप्ति आपको होती रहेगी शुबरंग सिल्वर यानि चांदी जैसा रंग और भाग्य होगा 70 प्रतिशत कुम्ब राशी वालों की कोई पुरानी इक्षा कल पूरी हो सकती है स्वास्थ आपका बेहतर बना रहेगा मान सम्मान आपका बढ़ता रहेगा उसमें चंता की जरूरत नहीं है शुबरंग नारंगी और भाग्य होगा 85 प्रतिशत मीन राशी कोई महत्वपूर काम कल के दिन आपका बनेगा जीवन की तमाम समस्याएं दूर होंगी और धन का लाब होता हुआ दिखाई दे रहा है शुबरंग जिसका इस्तमाल करेंगे वो होगा पीला और भागे साथ निभाएगा नब्बे